Okay, so hope you all doing well with your preparations and I'm here with another video. हाँ सॉरी ये वीडियो थोड़ा लेट हो गया, कुछ हेल्थ इशू से कॉलेज वगैरह जाना पड़ा था तो वहाँ पे भी थोड़ा इस वजह से थोड़ा लेट है। खैर, तो आज के जो हमारा वीडियो होने वाला है उसमें मेनली हम restriction enzymes and application based PYQ पे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के क्वेश्चन करेंगे। Application based gel electrophoresis question, ये पार्ट टू है। पार्ट वन ऑलरेडी मैं आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो पहले जाके वो देखो, क्योंकि वरना यहाँ पे दिक्कत आएगी, ठीक है ना। पार्ट वन में मैंने इंट्रोडक्शन दिया, Restriction Enzyme होता क्या है, क्या और चीज़ें होती हैं उसके बारे में, मतलब कैसे कैसे टाइप के Restriction Enzyme होते हैं, ठीक है ना। वो यहाँ पे दोबारा नहीं बताने वाला मैं, वो जाके पहले वीडियो देखो, ठीक है। तो चलिए फिर बढ़ते अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले करेंगे हमने जो लास्ट वीडियो में प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए थे ना, तो सबसे पहले प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो निकालते हैं अपना पेन। सबसे पहला है question, if a fragment of 15 KB, ये रहा हमारा फ्रेगमेंट, इसका टोटल साइज कितना है 15 KB, is labelled at three dash end. यहाँ पे इसको लेबल कर दिया, ये हमने लेबल कर लिया है डाकन, ठीक है। Have three restriction site, one two three, वही three restriction sites at five K B, nine K B, thirteen, five dash end से, ये फाइव डैश एंड से, फाइव डैश एंड से पहला ये है पाँच के बी का, ये है पाँच के बी का, then nine K B, nine K B और then thirteen के बी, और ये है थर्टीन के बी। एक्चुअली पता है आपको एक सेम ऐसा क्वेश्चन आया था, पर उसमें साइज नहीं दिया हुआ था, five K B, nine K B, thirteen K B जो मैंने दिया हुआ है ना, साइज नहीं दिया था। सिंपल यही क्वेश्चन शायद two thousand five, two thousand ऐसे कुछ आया था, टू थाउजेंड फाइव अराउंड। ओके, तो ये है। अब इसमें पूछा है find the number of labelled and unlabelled DNA on partial digestion. मैंने बताया था पार्शियल डाइजेशन, मूड स्विंग्स, वो पूरा भी काट सकता है या एक भी नहीं काटेगा, या फिर एक को काटे, दो को काटे, या दो को एक साथ काटे, तीन को, कुछ भी कर सकता है, उसका मन है जो करेगा वो करेगा। अब उसके ऊपर उसको क्या कहते हैं, पार्शियल डाइजेशन। अब पार्शियल डाइजेशन में क्या है, पहला सबसे पहले लेबल्ड निकालते हैं। लेबल्ड कैसे होंगे, लेबल्ड वही होंगे ना जिनमें ये वाला पार्ट आ रहा होगा, जिसमें क्या आ रहा होगा, ये थ्री डैश वाला पार्ट आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि हमने थ्री डैश को ही लेबल कराया ना, तो सिर्फ थ्री डैश वाला पार्ट जिसमें आ रहा होगा वही लेबल्ड होगा। तो लेबल्ड निकालते हैं। लेबल्ड में सबसे पहला तो फ्रेगमेंट हो गया ये पूरा का पूरा, मैंने बताया था ना, या तो वो एक भी नहीं काटेगा, मैंने बोला ना एक भी नहीं काटेगा, उसका मन है। ओके, सेकंड पार्ट फाइव के बी से लेके ये वाला सेगमेंट, फिर नाइन के बी वाला सेगमेंट, एंड then thirteen के बी वाला सेगमेंट।
ओके, तो कितने हुए? वन टू थ्री फोर। और कोई हो सकता है? इन दोनों के बीच में लिया तो थ्री डैश नहीं आएगा ना ये लेबल्ड पार्ट, तो अनलेबल हो गया। नाइन टू थर्टीन लिया तो अनलेबल्ड हो गया। यहाँ से फाइव डैश एंड, ये जो फाइव डैश एंड से लेके हमने थर्टीन तक का ले लिया तो अभी अनलेबल्ड हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? तो हमें क्या निकालना पहले लेबल। लेबल कितने हो गए? वन टू थ्री फोर। तो हमारे पास कितने आ गए लेबल्ड? फोर। कितने लेबल्ड हो गए हमारे पास? फोर। अब हमारे पास निकालने हैं अनलेबल्ड कौन से हैं। अनलेबल्ड में पहला तो ये, अगर उसने थर्टीन के बी पे कट करा तो एक तो ये फ्रेगमेंट बनेगा, एक ये फ्रेगमेंट बनेगा। ये फ्रेगमेंट हम पहले बना चुके हैं जो कि लेबल्ड था, ठीक है। एक ये फ्रेगमेंट बनेगा ये जो कि होगा क्या? अनलेबल्ड, ठीक है ना। ये लेबलिंग नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे लेबल्ड वाला पार्ट नहीं आ रहा है। दूसरा फ्रेगमेंट कौन सा बनेगा? तीन तीन फ्रेगमेंट ये मान लो, फाइव के बी वाला, फाइव टू नाइन के बी वाला और नाइन टू थर्टीन के बी वाला। एक दो तीन चार, चार फ्रेगमेंट तो हमारे पास आ गए। अब एक फ्रेगमेंट बन जाएगा हमारे पास five to nine K B, sorry five dash to nine, total nine K B वाला, और एक फाइव के बी वाले रेस्ट्रिक्शन साइट से थर्टीन के बी रेस्ट्रिक्शन साइट वाला। ये टोटल अनलेबल्ड कितने हो गए? सिक्स। टोटल लेबल्ड कितने हो गए? फोर। अगर कोई दिक्कत है, अगर तुम्हें कुछ और दिखता है जो कि लेबल्ड या अनलेबल्ड है इसके अलावा, तो मुझे कमेंट में बताना। एक्चुअल आंसर क्या है? Six unlabelled and four labelled, यही होंगे। फिर से एक बार देख लो, क्या थ्री डैश को इंक्लूड करने वाले होंगे सारे लेबल्ड, तो थ्री डैश को इंक्लूड करने वाले पहला ये, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, चार ही होंगे। जो फाइव डैश पे काटा, मतलब ये बिना काटे तो पूरा पूरा सेगमेंट, फाइव डैश पे काटा तो फाइव टू थ्री डैश वाला सेगमेंट, उसके बाद नाइन डैश नाइन पे काटा तो नाइन वाली रेस्ट्रिक्शन साइट से थ्री डैश वाला सेगमेंट, फिर थर्टींथ वाली रेस्ट्रिक्शन साइट थर्टीन के बी वाली पे काटा तो फिर थर्टीन से लेके थ्री डैश वाला सेगमेंट। सेम सिक्स वाले में लेंगे क्योंकि हम सिक्स में क्या लेंगे, फाइव डैश एंड से लेके थर्टीन के बी वाला जो रेस्ट्रिक्शन साइट है ना वहां तक का लेंगे। ओके, तो वो वाला पूरा पार्ट हो गया। थ्री डैश को इंक्लूड नहीं करना ये वाला पार्ट, ये जो पार्ट है ना ये ये वाला सेगमेंट, इसको इंक्लूड नहीं करना। क्यों? ये वाला तो सेगमेंट हमारे पास फोर लेबल्ड वाला में आ गया ना, लेबल्ड वाले में जो फोर लेबल्ड फ्रेगमेंट थे उसमें, इसको इंक्लूड नहीं करना। तो टोटल हमारे पास सिक्स क्या हुआ, अनलेबल्ड, फोर लेबल्ड। ओके, तो रिजॉल्विंग। अब दूसरा क्या है, सेल वन साइट। सबसे पहले तो बताना चाहिए कि सेल वन जो होता है ना वो कितना वो करता है, मतलब रिस्ट्रिक्शन साइट कितनी बड़ी होती है। तो इसके ना six nucleotides long restriction site होती है, मतलब रिकॉग्निशन साइट होती है। मतलब सिक्स न्यूक्लियोटाइड्स होंगे तब हमें पता चलेगा कि रिकॉग्निशन साइट। ओके, मतलब सिक्स न्यूक्लियोटाइड की रिकॉग्निशन साइट होती है। ओके, अब सिक्स न्यूक्लियोटाइड कुछ भी हो सकते हैं, मतलब हमें नहीं पता ना, अभी हमने नहीं पढ़ा हुआ है कि सेल वन की रिकॉग्निशन साइट कौन सी होती है। हमें बस ये पता है कि सिक्स बेस पेयर की रिकॉग्निशन साइट को वो रिकॉग्नाइज करता है, क्या, सेल वन। ओके, अब क्या करना है हमें, possibility of number of cell one sites in a 9 kb double stranded DNA if all four bases are divided in equal proportion. All four bases divided हैं इक्वल प्रोपोर्शन में तो क्या होगा? ए को होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाय फोर। जी को होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाय फोर। सी की होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाय फोर। और टी की होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाय फोर। क्यों? क्योंकि इक्वली डिवाइडेड है, रैंडमली डिवाइडेड नहीं है। क्या है? All four bases are divided in equal proportion. मन उठा के यूँ ही नहीं फेंक दिया, गिन के डाले हैं कि ए इतना है उतना ही जी डालेंगे, उतना ही सी डालेंगे, उतना ही डी टी डालेंगे, बराबर मात्रा में डाला है, ठीक है ना। ओके, अब बराबर मात्रा में डाला है तो हम प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं कि चार अगर आ रहे होंगे, चार में से एक बार ए आएगा, चार में से एक बार जी आएगा, एक बार सी आएगा, एक बार टी और एक बार टी, मतलब तो अब हमारे पास सिक्स बेस पेयर की रिकॉग्निशन साइट है। तो पहली जो हो सकती है वो ए जी सी टी में से कुछ भी हो सकता है, तो कोई भी लें तो आएगा वन बाय फोर ही, मल्टीप्लाई बाय सेकेंड वाली जो होगी उसमें भी वन बाय फोर ही आएगा, मतलब कोई भी हो, ए जी सी टी कोई भी हो, आएगा वन बाय फोर ही। तो ऐसे करके हमने six times one by four को मल्टीप्लाई करना है, one by four, one by four और ये सिक्स। तो सिक्स टाइम्स हमने वन बाय फोर को मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों करा? क्योंकि सिक्स बेस पेयर्स की रिकॉग्निशन साइट है, किसकी? सेलमन की। ओके, अब वो जो सिक्स बेस पेयर्स वो कोई भी हो सकते हैं, ए भी हो सकता है, जी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, टी भी हो सकता है, छह में से कोई से भी, है ना। तो हर एक में जो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाय फोर ही होगी, क्योंकि क्यों है? बराबर मात्रा में बांटा गया है। अब इसकी वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास? One divided by four by four की पावर सिक्स। कितनी हो गई? One divided by four to the power six. Okay, तो हम क्या कह सकते हैं कि four to the power six base pairs अगर होंगे तो हमें कितनी मिलेगी? एक रिकॉग्निशन साइट। अगर नाइन के बी का सेगमेंट है, कितने का है? नाइन के बी, यानी कि nine thousand base pairs, one two three, तो हमें कितने की रिकॉग्निशन साइट मिलेगी वो हमें फाइंड करनी है। तो x इक्वल्स टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Nine thousand divided by four to the power six लिख सकते हैं। और इसको हम क्या लिखेंगे? Nine one two three, nine thousand divided by four to the power six होती है फोर जीरो नाइन सिक्स, वो आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये कुछ ऐसा नहीं लग रहा है, इसको अगर हम डबल कर देंगे तो ये आ जाएगा। हमें क्या क्लोजेस्ट इंटीजर निकालना है ना। रिस्ट्रिक्शन सेट, आधी रिस्ट्रिक्शन सेट नहीं सुनी होगी ना कभी। रिस्ट्रिक्शन सेट दो ही हो सकती, एक होगी, दो होगी, तीन होगी, चार होगी, आधी कोई रिस्ट्रिक्शन सेट नहीं होती, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा टू के बी, मतलब इंटीजर, क्लोजेस्ट इंटीजर वैल्यू आएगी हमारे पास टू। तो इसका आंसर क्या है? टू।
नाइन के बी में हमारे पास दो रेस्ट्रिक्शन साइट होंगी। ओके, तो ये थे हमारे ये दोनों क्वेश्चंस। इसका आंसर था फोर लेबल्ड, सॉरी यहाँ पे लिख देता हूँ फोर लेबल्ड एंड सिक्स अनलेबल्ड, और इसका आंसर था दो रेस्ट्रिक्शन साइट। तो अपना अपना चेक करना आपने क्या निकाला, आंसर आपका सही है या गलत है। तो बढ़ते हैं अपने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस वाले क्वेश्चंस की तरफ। तो ये ट्वेंटी फोर्टीन का क्वेश्चन ट्वेंटी फोर्टीन में खड़गपुर ने बनाया था, और सही बता रहा हूँ बहुत वाहियात, मतलब हमारे लिए, उनके लिए तो बहुत एकदम अव्वल नंबर का बोल सकते हैं ना, मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट उन्होंने बना के दिया था। हमारे सिलेक्शन के लिए वो बहुत वाहियात किस्म का पेपर था। तो सबसे पहले मतलब एक क्वेश्चन उनका इलेक्ट्रोफोरेसिस का ये। अब इसमें बताएं आप सिंपली, अगर आपको Restriction Enzyme के बारे में पता है कि Restriction Enzyme क्या करता है, आप सिंपली बता सकते हैं, ठीक है ना। आपको अगर आपको निक नहीं पता क्या है, सुपर कॉइल्ड नहीं पता क्या है, कॉन्कैटमस नहीं पता क्या है, पर लीनियर तो पता होगा ना कि अगर सर्कुलर डीएनए, सर्कल भी नहीं होता ढंग से, सर्कुलर डीएनए को यहाँ से अगर काट दिया तो ये एक लीनियर डीएनए बन जाएगा, ये तो पता है ना। तो ये जो डी वाला है, ये डी वाला इको आर वन वाले में हमें, अगर हमने इको आर वन वाला जो हमने सैंपल डाला तो हमारे पास डी पे एक क्या मिला, बैंड मिला। अब डी वाला बैंड क्या हो सकता है, तो बैंड लेबल, लेबल डी क्या होगा, लीनियर ही होगा। क्या है, प्लाज्मिड डीएनए है, ये हमारा सर्कुलर प्लाज्मिड डीएनए है जिसको हमने इको आर वन एंजाइम से कट कर दिया है। इको आर वन से कट करा तो लीनियर डीएनए मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, सर्कुलर की बजाय लीनियर डीएनए। तो वही यहाँ पे दिया हुआ है लीनियर। तो डी एस का फोर किसमें दिया हुआ है, ए, ए में एस का फोर दिया हुआ है, सी में नहीं दिया, बी में नहीं दिया, डी में नहीं दिया। आंसर क्या हो गया, ए। सिंपल, बहुत सिंपल। सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए था क्या कि इको आर वन एक जगह पे अगर कट लगाता है तो सर्कुलर डीएनए को लीनियर डीएनए में कन्वर्ट कर देता है। इतना तो नॉर्मल सी बात है ना, अगर आप रेस्ट्रिक्शन साइट पढ़ रहे हो तो पता ही होगा। निक्ड पता हो, सुपर कॉइल्ड पता हो, कॉन्कैटमस पता हो, नहीं पता हो कोई मतलब नहीं है, लीनियर पता है ना, आ गया आंसर। पर हम सब करके देखेंगे, <laughs> ठीक है। तो सब कैसे करके देखेंगे, अब एज ए, ए वाले जो ये वन टू थ्री हैं, अब इसके अकॉर्डिंग देखें तो पी वाला जो है ना वो थ्री को कर रहा है, क्या है, कॉन्कैटमस। कॉन्कैटमस होते क्या हैं, कॉन्कैटमस क्या होते हैं, जब सेम टाइप के कई सारे डीएनए जो होते हैं ना, डीएनए प्लाज्मिड जो होते हैं, वो एक दूसरे से लाइगेट हो जाएं तो ये एक बड़ा सा डीएनए बना लेंगे, इतने बड़े बड़े से डीएनए बना लेंगे। क्यों, ये देखो ये वाला डीएनए है, ये इसके साथ लाइगेट हो गया तो ये थोड़ा एक बड़ा वाला इसने डीएनए यहाँ पे बना लिया, ठीक है। अगर ये कई सारे ऐसे ऐसे डीएनए लाइगेट होते चले जाएंगे तो सर्कुलर डीएनए बड़ा हो जाएगा, जितना बड़ा साइज वो उतने पहले जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में रुक जाएगा। ये तो पता है ना, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या साइज के बेसिस पे होता है, जितना छोटा साइज उतना आगे जाएगा, जितना बड़ा साइज उतना पहले रुक जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। तो सबसे पहले ए वाले क्या है, कॉन्कैटमस। कॉन्कैटमस क्या होते हैं, सिमिलर टाइप ऑफ डीएनए जो होते हैं, जो कि सेल्फ लाइगेट करके बहुत बड़े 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 हो जाते हैं, ठीक है ना, तो उनको क्या कहते हैं, कॉन्कैटमस। ओके, अब second band labelled as B, B कौन सा दिखा रहा है, बी का हमारा क्यू वाले का दिखा रहा है वन, यानी कि निक्ड। निक्ड डीएनए क्या होगा, ये हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, बहुत ही गंदा बनाया मैंने, ये हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, ठीक है। अब अगर हमने डीएनए को यहाँ से काट दिया, ये पूरा नहीं कटा मैंने, सेकंड स्ट्रैंड नहीं कटा, सिर्फ एक स्ट्रैंड पर हल्का सा निक करा है, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ऐसा, मतलब एक्चुअली मैं घुमा के नहीं बना रहा हूँ। तो ये क्या होगा ना, सुपर कॉइलिंग जो होती है, मतलब कॉइलिंग जो होती है ना, ऐसे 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 डीएनए है ये। अब यहाँ पे मैंने अगर कट मार दिया तो ये थोड़ा सिंग ऐसे हो जाएगा, यहाँ पे खुल जाएगा, ठीक है ना। अगर एक जगह पर कट मार दिया तो ये राउंड होके घूम खुल जाएगा। अगर आपने रेप्लिकेशन पढ़ा हो तो वहां पे आपने पढ़ा होगा कि हम टोपोआइसोमरेज से एक निक करते हैं जिसकी वजह से वो रोटेट होता है, उसी वजह से जो हेलिकेज होता है उन दोनों को अलग कर पाता है, ठीक है ना। तो वो चीज़ हमने एक निक कर दिया तो ये थोड़ा सा खुल गया। तो क्या होगा, ये ए, ए जितना बड़ा तो नहीं है ना, पर तो थोड़ा आगे तक चला जाएगा, इसका साइज थोड़ा छोटा होगा, बड़ा डीएनए तो है नहीं, छोटा होगा, तो ये बी साइज पे आ जाएगा। अब लीनियर से तो कम का ही होगा ना, इसका साइज जो होगा वो लीनियर वाले से तो बहुत कम ही होगा, मतलब, अ, ज़्यादा ही होगा ना, लीनियर तो आगे तक चला जाएगा, ऐसा हो गया। और ये हो गया, साइज किसका ज़्यादा दिखाई दे रहा है, इसका या फिर इसका, इसका ज़्यादा दिखाई दे रहा है ना, तो ये बी थोड़ा पहले रुक जाएगा। अब आया last C, band labelled as C, C super coiled. Super coiled कैसे, अब इस डीएनए को मैं एट की शेप दे दूं, अगर इसको बीच में से घुमा दूं तो, इसको और घुमा दिया तो मैंने ये और कुछ ऐसी आ जाएगी शेप, और घुमा दिया मैंने तो, और घुमा दिया तो ये पता है ऐसा ऐसा ऐसा, और ये सुपर कॉइलिंग होते होते ये ऐसा बन जाएगा। अरे देखो कागज़ होता है एक, ये कागज़ है और इसको क्या करते हैं हम, क्रश कर देते हैं, तो ये ऐसा ऐसा, ये गुड़मुड़ सा ऐसा करके ऐसे ये छोटा सा ऐसा हो गया, क्रश कर दिया हमने। तो साइज किसका बड़ा दिखाई दे रहा है, इसका साइज बड़ा दिखाई दे रहा है, इसका बड़ा दिखाई दे रहा है। क्रश्ड वाले का साइज छोटा दिख रहा है ना नॉर्मली, सिंपली सी बात है, क्रश्ड वाले का साइज कम है। तो जितनी ज़्यादा सुपर कॉइलिंग होगी, सुपर कॉइलिंग हम क्यों करते थे याद है, डीएनए को रैप करने के लिए, हिस्टोन में रैप करने के लिए करते हैं हम सुपर कॉइलिंग करते थे। क्रोमोसोम कैसे बनता था, लंबे लंबे डीएनए, जो हमारा डीएनए बहुत लंबा है, हमारे शरीर से बड़ा बाहर निकल चला जाएगा, एक सेल का डीएनए इतना लंबा है हमारे पास, उनको हम सुपर कॉइल करके पैक करके एक जगह पे, छोटी सी जगह पे रख रहे हैं। तो सुपर कॉइलिंग का सीधा मतलब क्या है, उसको पैक करके छोटा बना दिया, तो छोटा बना दिया तो और आगे तक चला जाएगा वो, उसका साइज और कम होगा और सबसे आगे जाके रुकेगा। तो इसका क्या मतलब हो गया, सी वाला जो है वो क्या है, सुपर कॉइल्ड, ठीक है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, एक बार नेट पे चेक कर लेना, आपके पास सेम फोटो, मतलब सेम यही ऐसे ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का एक, अ, चार्ट बना आ जाएगा, उसमें आपको पूरा एक्सप्लेन मतलब ढंग से दिया होगा, लीनियर कैसा, निक्ड कैसा, तो आपको बेटर समझ में आ जाएगा कि क्या क्या कैसे कैसे होता है। अल्टीमेटली हम इसको सिंपली कर सकते थे क्योंकि हमें पता है इको आर वन एक कट लगाएगा तो सर्कुलर डीएनए लीनियर डीएनए में कन्वर्ट हो जाएगा, और बैंड लेबल डी जो इको आर वन का है वो लीनियर ही होगा क्योंकि एक कट लगाया वो लीनियर में कन्वर्ट हो गया।
अच्छा हाँ एक और चीज़ क्या होता है ना, जैसे कि एक लीनियर डीएनए है, इसमें Restriction Enzyme ने काटा, अगर दो Restriction Enzyme ने काटा तो कितने बैंड्स बनेंगे, वन टू थ्री। तो लीनियर डीएनए में बनते हैं एन प्लस वन बैंड। अगर सर्कुलर डीएनए में दो कट लगाए हमने, सॉरी दो कट लगाए, तो कितने बैंड बनेंगे, एक और दो, दो ही बैंड बनेंगे। तो सर्कुलर डीएनए में कितने बनते हैं, एन बैंड्स। ये चीज़ याद रखना, लीनियर डीएनए में बनते हैं N plus one band, circular DNA में बनते हैं एन बैंड्स। ठीक है, एन यानी कि number of restriction sites. Okay, तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अरे आ जा भाई मेरे। ओके, तो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या दिया हुआ है कि हमारे पास एक एट के बी का, जिसके अंदर थ्री एट के बी का था, थ्री रेस्ट्रिक्शन साइट्स थी। ट्वेंटी फिफ्टीन का क्वेश्चन है ये जहाँ तक है। तो बैम एच वन की और एच ए थ्री की साइट्स थी। ओके, अब इसमें हमने क्या करा, पूरा कंप्लीट डाइजेशन करा है, पार्शियल नहीं करा है, मूड स्विंग्स नहीं हो रहे हैं, पूरा का पूरा एक साथ डाइजेशन करा है, सारे के सारे Restriction Enzyme पे कट लगेगा ही। ठीक है, अब हमने कट लगाया, कट कैसे लगाया, अब हमें यहाँ पे दे दिया बैम एच वन क्या दे रहा है, स्टिकी एंड्स, हे थ्री क्या दे रहा है, ब्लंट एंड्स। अब इसमें क्या होता है, हमने क्या करा, एंड की फिलिंग कर दी क्लिनो फ्रेगमेंट से। क्लिनो फ्रेगमेंट क्या होता है, डीएनए पॉलीमरेज वन होता है, जिसके पास exonuclease five dash to three dash की क्या कहते हैं एबिलिटी नहीं होती कि वो five dash to three dash exonuclease activity show करे, उसको हम क्या कहते हैं, Klenow fragment. DNA polymerase five dash to three dash और थ्री डैश टू फाइव डैश दोनों ही तरफ एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी शो करता है। उसमें से अगर five dash to three dash exonuclease activity हटा दी जाए तो उसको हम क्या कहेंगे, क्लिनो फ्रेगमेंट। अब हमने अल्फा थर्टी टू यानी कि अल्फा फॉस्फेट को हमने थर्टी टू रेडियो एक्टिव बना के डाई डीऑक्सीसाइटिडीन ट्राइफॉस्फेट, अब डीऑक्सीसाइटिडीन ट्राइफॉस्फेट क्या है, अब इसमें से हम साइटिडीन यानी कि साइटोसिन लेके हम यहाँ पे ऐड करेंगे। अब यहाँ पे जैसे हमने कट लगाया, बैम एच वन की कटिंग साइट है ना, तो हमारे पास फ्रेगमेंट क्या मिलेगा, जी, उसके बाद ये आगे का ब्लैंक, और यहाँ पे मिलेगा हमें सी सी टी ए। ये हमने करा। अब क्लीनो फ्रेगमेंट से पॉलीमरेज एक्शन हुआ, पॉलीमरेज एक्शन हुआ तो अब इसमें जो आगे ये बढ़े ना, यहाँ पे जी, सी के ऊपर जी आ गया, टी के ऊपर ए आ गया, और ए के ऊपर टी आ, सॉरी टी ए जी भी है आखिर में जी, और जी के ऊपर वापस सी आ गया। तो ये वाला पार्ट है ना, ये ये हमने क्या करा, एंड की फिलिंग कर दी क्लीनो फ्रेगमेंट से। अब जो ये जो सी हमने ऐड करा था ना, ये क्या है, थर्टी टू अल्फा, इसका जो अल्फा फॉस्फेट है क्या है, थर्टी टू, यानी कि रेडियो एक्टिव।
रेडियो एक्टिव है तो ये वाला जो हमारा जो बैम एच वन से कटिंग होगी उसके जो फ्रेगमेंट होंगे वो क्या होंगे, रेडियो एक्टिव। पर अगर हमने यहाँ से काटा तो इसमें बीच में फिलिंग की जरूरत है ही नहीं ना। जो हमारे पास आया, जो हमारे पास दो फ्रेगमेंट आए जी जी सी सी और यहाँ पे सी सी जी जी। अब ये बताओ फिलिंग कहाँ करोगे, यानी कहाँ डालो, क्या डालोगे, कहाँ डालोगे, ये बताओ। यहाँ पे तो जगह थी डालने की, ये वाला जो पार्ट था हमारा जी ए टी सी, ये वाला पार्ट हमने किससे ऐड करा, पॉलीमरेज से। किससे, क्लिनो फ्रेगमेंट जो है वो हमारा क्या है, डीएनए पॉलीमरेज वन का म्यूटेटेड बोल लो, चलो म्यूटेटेड नहीं मतलब हमने उसको आ, अलग तरीके से उसमें से exonuclease three dash to five dash, sorry five dash to three dash activity हटा दी, तो क्लिनो फ्रेगमेंट है वो। पॉलीमरेज एक्टिविटी है, भाड़ में जाए एक्सोन्यूक्लियस, पॉलीमरेज एक्टिविटी है उसके अंदर, तो उसने पॉलीमरेज एक्टिविटी से जी ए टी सी हम उसने वहां पे ऐड कर दिया, और जो हमारा सी है वो क्या है, रेडियो एक्टिव। तो सी जो ऐड करा वो रेडियो एक्टिव हो गया। तो ये जो डीएनए का फ्रेगमेंट है जो कि बैम एच वन की कटिंग से बना है, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा रेडियो एक्टिव, या हम बोल सकते हैं उसको हमने रेडियो एक्टिव लेबल्ड कर दिया है। अब क्या हुआ, हमने इथीडियम ब्रोमाइड से ये वाला जो सैंपल है इथीडियम ब्रोमाइड का है और ये जो है ऑटो रेडियोग्राफ का है। अब क्या है, ऑटो रेडियोग्राफ पे अगर कोई भी फ्रेगमेंट रेडियो एक्टिव होगा तभी जो उसकी जो रेडियो वेव्स होंगी उसको डिटेक्ट करके वो उसको हमें पता चलेगा कि वो जो है बैंड कौन कौन से आ रहे हैं, ठीक है ना। अगर वो रेडियो एक्टिव होगा तभी उसके बैंड्स हमें पता चलेंगे। अब इसमें क्या दिख रहा है, इसमें हमें दिख रहा है बैम एच वन, बैम एच वन दिख रहा है यहाँ पे दो के बी पे, बैम एच वन दिख रहा है थ्री के बी पर, बैम एच वन एक के बी पे हमें नहीं दिख रहा है। जो ये देखना क्या हमने यहाँ पे देखा, ई टी बी आर तीन के बी पे भी है, दो के बी पे भी है, वन के बी पे भी है। अब हमें ये नहीं पता ना कि यहाँ पे ये जो तीन है, ये जो तीन है, इसमें से कौन सा एच ए ई थ्री का है और कौन सा बैम एच वन का है। तो वो पता लगाने के लिए क्या करेंगे, ऑटो रेडियोग्राफ। ऑटो रेडियोग्राफ पे जितने भी बैंड आएंगे वो सारे बैम एच वन के होंगे। क्यों, बैम एच वन को हमने रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिविटी से लेबल कर दिया है, अल्फा थर्टी टू फॉस्फेट, मतलब अल्फा फॉस्फेट को हमने रेडियो एक्टिव कर दिया था और यहाँ पे हमने ये देखो साइटोसिन को ऐड करा था। ये जो साइटोसिन है ना, इसको हमने, ये जो साइटोसिन है इसको हमने ऐड करा था यहाँ पे रेडियो एक्टिव वाले को। तो यहाँ पे हमें टू के बी, ये देखो डबल बैंड्स मिल रहे हैं यहाँ पे दो के बी पे, तीन के बी का एक बैंड मिल रहा है हमें, ठीक है। और यहाँ पे हमें थ्री के बी, टू के बी और वन के बी पे बैंड्स मिल रहे हैं। यहाँ पे हमें वन के बी पे बैंड नहीं मिल रहा। इसका मतलब क्या, कुछ तो गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है? गड़बड़ ये है कि एक के बी वाला बैंड ऑटो रेडियोग्राफ में नहीं आया, इसका मतलब वो रेडियो एक्टिविटी मतलब रेडियो एक्टिवली लेबल्ड नहीं है। अगर रेडियो एक्टिवली लेबल्ड नहीं है यानी कि उसने ब्लंट एंड दिए होंगे। ब्लंट एंड कौन दे रहा है, एच ए ई थ्री। यानी कि एच ए ई थ्री की जो रेस्ट्रिक्शन साइट है उसने सिर्फ वन के बी का क्या दिया, सेगमेंट दिया। अब इसमें ये देखो H I three one K B का सेगमेंट कहाँ दे रहा है? यहाँ पे अगर हमने एच आई थ्री से कट लगाया तो यहाँ पे ये तो दो के बी और थ्री के बी का सेगमेंट दे रहा है, ठीक है ना। और दो के बी और थ्री, यहाँ पे तो फिर जितने भी हैं, यहाँ पे बैम एच वन का वन के बी वाला क्या आना चाहिए था, रेडियो एक्टिव होना चाहिए था ना, यहाँ पे तो फिलिंग हो जाती है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कट लगता और यहाँ पे कट लगता, यहाँ पे भी फिलिंग हो जाती, तो यहाँ पे जितने बैंड थे सारे के सारे ऑटो रेडियोग्राफ पे आ जाते। तो ये भी क्या है, गलत। मैं गलत बता रहा हूँ, ये तो सही है, वो बाद में डिस्कस करेंगे, पहले गलत क्या है ये डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे एच ए थ्री दो के बी पे लगा रहा है, ठीक है, तो एच ए थ्री दो के बी पे वन के बी पे तो आ नहीं रहा, वन के बी वाला तो BAM H one one K B पे लगा रहा है ना, BAM H one one K B पे लगा रहा है, वन के बी तो यहाँ पे हमें दिख ही नहीं रहा, ये भी गलत। यहाँ पे H A three one K B पे लगा रहा है, पर साथ में बैम एच ए थ्री दो के बी पर भी लगा रहा है, दो के बी पे तो हमें दिख नहीं रहा, दो के बी पे हमें क्या दिख रहा है, बैम एच वन की साइड दिख रही है, और तीन के बी पे हमें बैम एच वन की साइड दिख रही है। और एक और चीज, हमें बैम एच वन पे ना दो डबल बैंड्स दिख रहे हैं दो के बी के, पर अगर हमने यहाँ पे कट लगाया ना तो दो के बी का एक फ्रेगमेंट मिलेगा सिर्फ ऑटो रेडियोग्राफ, और एक फ्रेगमेंट मिलेगा थ्री के बी का। गलती तो हो रही है ना, यहाँ पे दो सेगमेंट चाहिए था हमें बैम एच वन के, पर हमें बैम एच वन से कटने के बाद एक ही फ्रेगमेंट मिल रहा है दो के बी का, गलत। तो क्या सही है, डी भी गलत, तो क्या बचा, ए। ए कैसे सही है, एच ए थ्री ने एक के बी का एक सेगमेंट कट करा, इसकी फिलिंग नहीं होगी, तो ये किस पे आएगा, ई टी बी आर पे, ऑटो रेडियोग्राफ पे नहीं आएगा। तीन के बी का एक सेगमेंट मिला, दो के बी के दो सेगमेंट बैम एच वन से कट के, एक ये दो के बी का, एक ये दो के बी का मिले, हाँ दो के बी के दो सेगमेंट हमें मिले। क्या हो रहा है यहाँ पे, पार्शियल डाइजेशन नहीं हो रहा है, सारे के सारे कट हो रहे हैं, तो दो के बी का एक, एक और दो के बी का, एक थ्री के बी का और एक वन के बी का सेगमेंट ही मिलेगा। ठीक है, समझ में आई सिंपल सी बात। ए होगा क्यों, एच ए थ्री ने सिर्फ वन के बी पे करा था, बैम एच वन ने दो के बी के दो सेगमेंट दिए थे और तीन के बी का एक सेगमेंट दिया था। ठीक है, सिंपल, समझ में आ गया, सिंपल था, मतलब ज्यादा टफ नहीं था, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो आसानी से सॉल्व कर सकते हो। अल्टीमेटली ब्लंट एंड जो होते हैं उसको रेडियोग्राफी मतलब रेडियो एक्टिवली हम लेबल कर सकते हैं, सॉरी स्टिकी एंड को हम रेडियो एक्टिवली स्टे वो कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, लेबल्ड कर सकते हैं। एच आई थ्री जो ब्लंट एंड they रहा है उसको हम रेडियो एक्टिवली लेबल्ड नहीं कर सकते हैं, इस वजह से ऑटो रेडियोग्राफ पे सिर्फ कौन से होंगे, स्टिकी एंड्स वाले शो होंगे, ब्लंट एंड वाले शो नहीं होंगे। उससे हमने पता लगा लिया दोनों को कंपेयर करके एच आई थ्री कितने के बी का काट रहा है और बैम एच वन कितने के बी के बैंड्स काट रहा है। ओके, अब ये है हमारा next question, same blunt ends और ये क्या है, स्टिकी एंड्स। ओके, अब यहाँ पे भी हमने सेम चीज करी, अल्फा थर्टी टू, यहाँ पे क्या करा हमने, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट को अल्फा थर्टी टू फॉस्फेट से लेबल कर दिया, कैसा हो गया ये रेडियो एक्टिव, ठीक है। अब इसने पूछा एक्स रे फिल्म पे, एक्स रे फिल्म पे तो वही आएंगे ना ऑब्वियसली बात जो रेडियो एक्टिविटी शो करेंगे, ठीक है। एच ए थ्री क्या कर रहा है, ब्लंट एंड शो कर रहा है, रेडियो एक्टिव नहीं होगा। इसमें क्या हुआ, इसमें पहले ही बता दिया कंप्लीट डाइजेशन, पार्शियल डाइजेशन नहीं है, मूड स्विंग्स नहीं है, सीधी बात है सब पे कट लगेगा। सब पे कट लगा तो हमारे पास क्या मिला, तीन के बी का सेगमेंट, वन के बी का सेगमेंट और पांच के बी का सेगमेंट। अब पांच के बी वाला जो हमें मिला था, दोनों साइड पे जो कट लगे हैं ना वो एच ई थ्री के लगे हैं, तो दोनों ब्लंट एंड्स हैं। तो ये क्या एक्स रे पे दिखाई देगा, नहीं देगा, क्यों, दोनों ब्लंट एंड्स है ना, कहाँ से दिख जाएगा। अब तीन के बी वाला सेगमेंट, एक, एक कट लगा हमारे पास एच ई थ्री का, एक कट लगा हमारे पास इको आर वन का। यहाँ वाला जो होगा ना स्टिकी एंड्स है, ये जो है स्टिकी है, तो इसको हम रेडियोग्राफ से रेडियोग्राफिकली लेबल कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, क्यों, ब्लंट एंड है, ब्लंट एंड है तो रेडियोग्राफिकली एक्टिव वो कर, सॉरी लेबल्ड कर दिया। वन के बी वाला, वन के बी वाला ये कटा वन के बी वाला। अब यहाँ पे जो है स्टिकी एंड है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट जो हमारा ये स्टिकी एंड है और ये वाला ब्लंट एंड है, तो यहाँ पे हम रेडियो एक्टिवली लेबल कर सकते हैं, हाँ लेबल कर सकते हैं, लेबल कर सकते हैं तो एक्सरे फिल्म पे दिखाई देगा, हाँ दिखाई देगा। तो हमारे पास कितने बैंड आए, दो बैंड आए, कितने कितने के बी के, तीन के बी का और एक के बी का। एक्चुअल आंसर क्या है, टू। टोटल बैंड कितने थे, टू। अगर यहाँ पे बोल देता पार्शियल डाइजेशन, क्या बोल देता, पार्शियल डाइजेशन, तो एक चीज और हो जाती। क्यों हो जाती, एक चीज ये हो जाती, अगर हम एच ई थ्री के दोनों की दोनों तरफ का नहीं काटा, सिर्फ ई को आर वन काटे, तो हमारे पास एक सिंगल बैंड मिलता, कितने का, पांच और एक छह और तीन नौ, यानी कि नाइन के बी का एक सिंगल बैंड मिलता, जिसका एक कट होता यहाँ पे, एक यहाँ पे, मतलब ये दोनों स्टिकी एंड्स होते, तो हमारे पास टोटल कितनी बैंड्स आते, तीन बैंड्स आते। तीन बैंड्स कब आते, अगर पार्शियल डाइजेशन होता। कंप्लीट डाइजेशन है तो हमें तीनों पे कट लगा है, तो सिर्फ दो ही बैंड्स ऐसे होंगे जो कि इको आर वन की साइड शेयर कर रहे हैं, और दो ही बैंड्स वो वहां पे शो करेगा, मतलब दो ही फ्रेगमेंट के बैंड्स शो करेगा, ठीक है। एक चीज और, अगर यहाँ पे भी तीन के बी हो गया होता तो कितने बैंड्स आते, सिर्फ एक बैंड आता, तीन के बी का एक ही बैंड आता, दो बैंड नहीं आते। दो बैंड क्यों आ रहे हैं, क्योंकि ये अलग साइज है और ये अलग साइज है। ओके, ये बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही बता रहा हूँ, ग्रुप पे ना इस क्वेश्चन ने सबसे ज्यादा दुखी करा है मुझे, सबको बताने के लिए अलग अलग, तो मैंने इस क्वेश्चन को ग्रुप इस वीडियो में डाल ही दिया, तो अच्छे से समझ लेना। फिर भी नहीं आए तो आ जाना ग्रुप पे, फिर से समझा देंगे। अब इसमें क्या है, ओलिगो, हमने क्या करा, ये एक सिंगल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए है, इस पे हमने ओलाइगो यहाँ पे दिया हुआ है, लीनियर शॉर्ट डीएनए, इसको हम ओलाइगो बोल रहे हैं, वहां पे ऐड कर दिया। तो ये ये जो इतना पार्ट है ना, ये हो गया हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड, डबल एक दो डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए, सिर्फ इतना पार्ट। अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सा प्रोटीन हेलिकेज एक्टिविटी शो कर रहा है, क्या शो कर रहा है, हेलिकेज एक्टिविटी। हेलिकेज एक्टिविटी कहाँ शो हो सकती है? सिंगल स्ट्रैंड में तो हेलिकेज हो नहीं सकता, अलग अलग वो दो जो डबल स्ट्रैंड डीएनए होता है उसको अनपे वो करता है ना, अलग अलग करता है हेलिकेज, ठीक है ना। तो सिंगल वाले में तो क्या अलग करेगा भाई, डबल में ही तो कर पाएगा। तो डबल में कहाँ आ गया, तो जहां जहां डबल पार्ट होगा ना, ये वाला पार्ट, ये ये जो पार्ट है, सिर्फ यहाँ पे हेलिकेज एक्टिविटी शो होगी। अब हमने करा ए, मतलब हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ सैंपल्स हमने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे लोड करे। ये तो हमारे ये वेल्स थे, ये वेल्स हमने यहाँ पे हमने लोड कर दिए, ठीक है। और ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे आ गए। ये जो दो हमें बैंड्स मिले और एक हमें ये बैंड मिला। अब हमें ये बैंड किसका मिल रहा है, हमने कैसे पता लगाया? यहाँ पे हमने सिर्फ एक ओलाइगो का सैंपल लोड करा, जिसमें सिर्फ ये दोनों नहीं है, सिर्फ एक जो सिंगल हमने ये लीनियर शॉर्ट डीएनए लिया था ना, ये ये वाला, ये सिंपल, ये ऊपर वाला, सिर्फ इसको लोड कर दिया। तो ये कहाँ पे आके रुका, यहाँ पे। ऑब्वियस की बात है ना, छोटा है तो आगे जाके रुकेगा, तो यहाँ पे आके ओलाइगो रुका। तो नीचे वाले जितने भी बैंड्स हैं, ये वाले बैंड्स, ये सारे किसके बैंड्स हैं, ओलाइगो, ये इतने पार्ट वाले डीएनए के बैंड्स हैं, ठीक है। ये चीज समझ में आई, ओके। अब हमें क्या बताया है कि जो अलग अलग सैंपल्स हैं ना, इनमें कौन कौन से प्रोटीन अवेलेबल हैं। तो जैसे कि पहला बैंड, ये वाला जो सैंपल था ये, तो ये सैंपल में हमारे पास ए नहीं है, बी है, सी नहीं है, ठीक है। अब एक चीज गौर करना, तो जहां जहां पे ये बैंड आ रहे हैं ना, देखो ये वाला बैंड आया, अगर इसको हम सीधे ऊपर तक लेके जाएं तो देखना यहाँ पे बी और ए आ रहा है। इसको हम ऊपर तक लेके जाएं, ये वाला पार्ट, ठीक है, तो यहाँ पे भी देखना बी ए सी तीनों आ रहे हैं। इसको हम ऊपर लेके जाएं, ये ये वाले, तो यहाँ पे ए बी प्रोटीन नहीं है पर सी प्रोटीन है। और ये वाला जो बैंड है, इस बैंड को अगर हम ऊपर लेके जाएं तो ए प्रोटीन है। तो एक चीज गौर करी, जहां जहां पे ओलाइगो के बैंड बन रहे हैं वहां वहां पे ए के बैंड भी बन रहे हैं। ओलाइगो का बैंड ए प्रोटीन है, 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 ठीक है। हमने क्या डिस्कस करा था कि हेलिकेस की एक्टिविटी कहाँ कहाँ होगी, वहीं वहीं होगी जहां पे ओलाइगो बाइंड होगा। तो सिर्फ हमारे पास एक ही प्रोटीन है जो कि सभी ओलाइगो पे शो कर रहा है। एक चीज और गौर करना, मैंने क्या बताया, ओलाइगो के अलावा और कहीं हेलिकेस एक्टिविटी शो नहीं करेगा, नहीं करेगा ना। तो ये देखो जहां जहां पे ओलाइगो के बैंड नहीं है वहां वहां पे ए नेगेटिव है, है कि नहीं है नेगेटिव, मतलब ए प्रेजेंट नहीं है जहां जहां पे ओलाइगो के बैंड नहीं है, ठीक है। तो हमें इससे क्या पता चल रहा है कि प्रोटीन ए क्या है? हेलिकेज एक्टिविटी शो कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ वहीं वहीं पर प्रेजेंट है जहां जहां पर ओलाइगो के बैंड्स आ रहे हैं। ठीक है, बी और सी क्यों नहीं है? देखो यहाँ पे ओलाइगो का बैंड आया, यहाँ पे बी नहीं है, यहाँ ओलाइगो का बैंड आया, यहाँ सी नहीं है, यहाँ ओलाइगो का बैंड आया, यहाँ बी और सी दोनों ही नहीं है, पर कौन है? ए है। हर दुख में हर सुख में ओलाइगो के साथ कौन बैठा है? ए। तो हेलिकेज कौन है? ए। सच्चा साथी कौन है? ए। ठीक है, बी और सी साथ छोड़ के चले गए, सच्चे दोस्त नहीं थे, भाड़ में जाए। हमारे पास कौन आया? प्रोटीन हेलिकेज एक्टिविटी, सच्ची दोस्ती शो करने वाला कौन है ओलाइगो के साथ? ए। बाकी सबके साथ भाड़ में जाए, ओलाइगो के साथ सच्ची दोस्ती। ठीक है, तो ये है हमारा आंसर, क्या होना चाहिए? ए, क्योंकि ये यहाँ पे प्लस प्लस शो कर रहा है सभी ओलाइगो बैंड्स के साथ। ठीक है, नहीं समझ में आया वहां पे पूछ लेना टेलीग्राम ग्रुप पे, मैं दोबारा बता दूंगा। तो इसी टाइप के हमारे पास जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं। इससे ज़्यादा मतलब अप्रोक्स मतलब घुमा फिरा के यही ऐसे ही पूछा जाता है कि कैसे बैंड बन रहे हैं, क्या चीज़ें बन रही हैं, मतलब बैंड्स कौन कौन से आ सकते हैं। ये ध्यान रखना, अगर दो स्ट्रैंड सेम साइज के कट रहे हैं वो एक ही बैंड बनाएंगे। ये मत लिखे आना कि दो सेम साइज के स्ट्रैंड बनना और दो बैंड बन गए। ये ध्यान, वो पूछ क्या रहा है ये ध्यान रखना, वो स्ट्रैंड पूछ रहा है या फिर वो बैंड पूछ रहा है, अंतर है। स्ट्रैंड दो बनेंगे, सेम साइज के दो स्ट्रैंड बनेंगे, पर सेम साइज के दो स्ट्रैंड बैंड एक ही बनाएंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था। ये हमारा आर डी एन ए का जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट जो होता है ना मेनली वो खत्म हो चुका है। एक पीसीआर वाला पार्ट और होता है, वो आप सिंपली देख सकते हैं, मतलब चलो मैं बता ही देता हूँ, एक थोड़ा बैक चलते हैं मैं बताता हूँ। तो पीसीआर वाले पार्ट में क्या होता है ना, ये जो हमारे पास दो लाइन्स हैं, तो एक तो ये फाइव डैश थ्री डैश है और ये three dash to five dash है। तो यहाँ पे जो पीसीआर होता है ना, यहाँ पे आता है और यहाँ पे आता है। तो यहाँ पे फाइव डैश वाला होता है और ये five dash to three dash ऐसे होता है और ये five dash to three dash ऐसे होता है। ठीक है, तो ये यहाँ पे लग जाता है। तो अब अब हमसे पता क्या बोलते हैं कि हमें आंसर दे देते हैं, हमें चेक करने होते हैं कौन सा जो पेयर है ना, आ, किसका, प्राइमर्स का, वो सही बैठ रहा है। तो हमें ना इनके हिसाब से, इतने वाले पार्ट के हिसाब से complementary five dash to three dash देखना पड़ता है और इतने के हिसाब से कॉम्प्लीमेंट्री देखना पड़ता है, three dash to five dash वाला देखना पड़ता है। तो ये चीज़ याद रखना, ये पीसीआर का ऐसे क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन ट्राई करके देखना, पता चल जाएगी। ठीक है, बाकी वैसे मैं एक चीज़ और बता दूं, ये वाला पार्ट मुझे थोड़ा कंफर्म नहीं है, देख लेना एक बार फिर से, ये five dash to three dash ऐसे ही बने होते हैं कि नहीं बने होते, हो सकता है इधर भी हो, मेरे अकॉर्डिंग यही होते हैं, ये वाला पार्ट और ये वाला, क्योंकि five dash to three dash ही जाता है ना, ये वाला ये इधर जाएगा और ये five dash to three dash इधर जाएगा, ओके ना, अपोजिट है वो जो पॉलीमरेज एक्टिविटी वो जो शो करेंगे यहाँ पे बनाते चले जाएंगे।
तो पीसीआर पढ़ लेना, और ये पार्ट होता है पीसीआर का, अगर तुम पढ़ोगे तो आसानी से समझ में आ भी जाएगा कि क्या होता है। तो ये हमारे जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन थे उसके ख़त्म हो गए। आज की वीडियो के लिए यही सब था। हमने आर डी एन ए भी ख़त्म कर लिया। होपफुली नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो जो होगी हमारे पास सितंबर एंड आ चुका है, तो मेरी मंथली अपडेट वीडियो होगी, और हो सकता है मैं थ्री मंथ की जो स्ट्रेटजी है कि थ्री मंथ जो आखिरी बच्चे हुए हैं वो कैसे यूटिलाइज करें। तुम लोग कहोगे कि फोर मंथ हैं, भाई साहब फोर मंथ नहीं है, आखिरी का जनवरी काउंट मत करो, वो टेस्ट सीरीज के लिए है, थ्री मंथ प्रिपरेशन के लिए है, बस थ्री प्रिपरेशन के लिए कितने हैं, सिर्फ थ्री मंथ्स। ओके, तो चलिए फिर इस वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा, मतलब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना वीडियो को अगर पसंद आए तो, और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, यार उनको भी प्रॉब्लम होगी ना, उनको आसानी होगी फिर क्वेश्चन करने में, ठीक है ना, फेयर कॉम्पिटिशन खेलते हैं ना अपन लोग। उसके बाद फिर अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी पार्ट समझ में नहीं आया हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। मेरे को आप Instagram पे फॉलो कर सकते हो, Linkedin पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे डीएम कर सकते हो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो। और सबसे बड़ी बात, हमारे पास टेलीग्राम ग्रुप है यार, वहाँ पे ज्वाइन करो, स्टडी मटेरियल से लेके क्विज तक सब कुछ मिलेगा वहाँ पे तुम्हें, ठीक है ना। और वहाँ पे अगर तुम क्वेश्चन डालोगे तो मैं ही नहीं, मैं कोई मतलब वो नहीं हूँ ना टीचर, सिर्फ पढ़ा रहा हूँ तुम्हें जो मुझे पता है, मुझे सब कुछ नहीं आता है, ठीक है ना। किसी कोई भी टीचर ऐसा नहीं होता जिसको सब कुछ पता हुआ हो, ठीक है। तो वहाँ पे और भी लोग हैं, वो तुम्हारी हेल्प करेंगे जो तुम्हें नहीं आता होगा। मुझे आता होगा मैं हेल्प करूंगा, मुझे नहीं आता होगा तो कोई और हेल्प करेगा। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो, कुछ नहीं जा रहा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने में, ठीक है ना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए।